Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
जय भोलेनाथ।
राजा साहब की सांसें रुक चुकी है।
नहीं नहीं, मैं मेरे अधिराज को कुछ नहीं होने दूंगी। अधिराज आंखें खोलो, अधिराज, अधिराज।
सुनैना।
हमने सुना उस जहरीले अजगर के बारे में, हमारी तो जैसे जान ही अटक गई थी। अब तो आप ठीक है ना?
हाँ मासी, हम ठीक है। आज हमारे पत्नी के कारण हमें जीवन दान मिला है।
हाँ, पता चला हमें कैसे अपनी जान पर खेलकर सुनैना ने आपकी जान बचाई। लेकिन बेटा सुनैना, उस भयानक अजगर को आपने कैसे मार दिया?
माँ अम्बे और भोलेनाथ के आशीर्वाद से।
बिल्कुल, हमें यकीन है जब तक बेटा सुनैना आपके साथ है, अधिराज आपका कोई बाल भी बाका नहीं कर सकता। चलिए अब आप विश्राम कीजिए।
जी मासी।
सुनैना, किसी भी चीज की जरूरत हो तो हमें बताइएगा।
सुनैना, वैसे मासी ने एक बात तो बिल्कुल सही कही, जब तक तुम हमारे साथ हो हमें कोई नहीं मार सकता।
अधिराज, दोबारा ऐसी बात मत कीजिएगा।
ठीक है मेरी सती सावित्री, हमें गर्व है तुम पर, बहुत भाग्यशाली हैं हम कि हमें तुम्हारी जैसी पत्नी मिली।
भाग्यशाली तो मैं हूँ जो मुझे इतना प्रेम करने वाले पति मिले। अच्छा, अब आप आराम कीजिए, मैं आपके लिए हल्दी वाला दूध लेकर आती हूँ।
तो मुझे मार्ग दिखाओ माँ।
शत्रु का संहार करो, ये एक शैतानी अजगर है।
काका, वो अजगर जादुई था और बहुत ही भयानक। मुझे तो समझ में नहीं आ रहा है कौन है जो अभी भी काली शक्तियों का प्रयोग कर रहा है। पहले डाक भवन में साधना और अब अधिराज पर हमला।
आपने तो कहा था कि राजा साहब की मंत्रलेखा मासी भी डाकिनी नहीं है, तो फिर कौन हो सकता है?
पता नहीं काका, कनक, शायद उसे कुछ पता हो।
पर वो आपको नहीं बताएगी। आखिर वो डाकिनी की और चुड़ैल की सगी है वो।
और अधिराज की सबसे अच्छी दोस्त भी। और मुझे भरोसा है कनक अधिराज के लिए कुछ भी कर सकती है। काका, काका आप ये अधिराज को दे आए, मैं अभी आती हूँ।
जी रानी साहब।
कक्ष में कोई नहीं है रानी साहिब।
कनक कहाँ गई?
नहीं पता मुझे रानी साहिब।
कनक का भी पता नहीं। ये सब हो क्या रहा है इस महल में?
अरे सुनैना, तुम यहाँ क्या कर रही हो? तुम्हें अधिराज के पास होना चाहिए ना। कुछ तो चल रहा है इस लड़की के दिमाग में। हम जानते हैं अधिराज पर हुए हमले को लेकर तुम तनाव में हो ना। सच कहें तो हमें भी बड़ी चिंता हो रही है। ये जो हमला था ये साधारण नहीं था। ऐसा लग रहा था जैसे कोई काला।
काला जादू का प्रयोग किया हो। कोई तो है इन सबके पीछे, पर मैं पता नहीं लगा पा रही हूँ।
तुम चिंता ना करो, हम हैं ना। इन काली शक्तियों को ढूंढने में हम तुम्हारी मदद करेंगे। लेकिन अभी तुम अधिराज के पास जाओ, उसे तुम्हारी जरूरत है।
बेचारी सुनैना कितने हाथ पैर मार रही है, उसे तो ये भी नहीं पता जिसे वो यहाँ वहां ढूंढ रही है उसके सामने खड़ी है।
पर आप उसे कम मत समझिए माँ, उसने अभी अभी आपके काल भुजंग को मारकर आपको असफल किया है। हो सकता है वो जल्दी आपकी सच्चाई का भी पता लगा ले।
ये तो किसी बड़े साहब की कैचुली लगती है। कहीं ये उस अजगर की तो नहीं? पर ये यहाँ इस महल के पास कैसे आई? इसका मतलब उस अजगर को महल से ही किसी ने भेजा था। मेरा शक सही था, महल के अंदर अभी भी कोई काली शक्ति का प्रयोग कर रहा है।
एक बार असफल हुए तो इसका ये मतलब नहीं है कि दोबारा कभी सफलता नहीं मिलेगी। इस बार तो उसने अधिराज को बचा लिया, लेकिन अगली बार अधिराज को मरने से कोई नहीं रोक सकता।
लगता है आप ये भूल रही है कि आपने थोड़ी देर पहले क्या कहा था।
हमें यकीन है जब तक बेटा सुनैना आपके साथ है, अधिराज आपका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता।
आपने कहा था कि सुनैना के रहते अधिराज का कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता। बहुत अच्छा खेल खेला है आपने, पर आपको पता ही नहीं चला कि आपका खेल पलट चुका है। क्योंकि चोरी करने वाला चाहे कितनी भी होशियारी दिखाए, कोई ना कोई सबूत तो छोड़ ही जाता है।
ये कैचुली मुझे आप तक लेकर आई है और अब मैं आपकी सच्चाई अधिराज को बताऊंगी।
हम तुम्हें मारना तो चाहते थे, लेकिन अभी नहीं। पर क्या करें, जब तुम खुद ही मरने के लिए उतावली हो रही हो तो हम भी क्यों रोके।
अधिराज, मंत्रलेखा ने मुझे मारा क्यों नहीं? इससे पहले कोई और मुसीबत खड़ी हो जाए, मुझे अधिराज को सब सच बताना होगा।
अधिराज, अधिराज, अधिराज! आपने राजा साहब को देखा? आपने कहीं अधिराज किसी खतरे में तो नहीं? क्या आपने राजा साहब को देखा?
हाँ, राजा साहब को सुरंग के मंदिर की ओर जाते हुए देखा था।
क्या? अधिराज, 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 आपको मारने के लिए जिसने अजगर भेजा था वो कोई और नहीं बल्कि आपकी माँ।
हमें कोई और क्या मारेगा, हमें तो तुमने जीते जी मार दिया।
ये आप क्या कह रहे हो अधिराज? मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
सब कुछ समझ कर भी ना समझ बनने का अभिनय बहुत अच्छे से कर लेती हो तुम। कहीं हमसे भी प्यार करने का अभिनय तो नहीं कर रही थी?
ऐसी बातें क्यों कर रहे हो अधिराज? बताओ मुझे, क्या हुआ?
विश्वासघात हुआ है हमारे साथ। इतने भोले से चेहरे के पीछे बहुत बड़ा झूठ, बहुत बड़ा धोखा छिपा है और हम तुम्हारे हर झूठ को सच मानते रहे।
आप सब गलत समझ रहे हो अधिराज।
समझ रहा था पर अब नहीं। अगर तुमने हम पर सामने से वार करके घाव दिया होता ना तो हम सहन कर लेते, पर तुमने हमारी भावनाओं से खेला, हमारे हृदय को छलनी किया है।
अधिराज, मुझे बहुत दर्द हो रहा है।
और उस असहनीय दर्द का क्या जो तुमने हमें दिया है, हमारी मां को हमसे छीन कर। क्यों मारा हमारी मां को सुनैना? बताओ मैं क्यों मारा?
तीर सीधे निशाने पे लगा। <laughs> सुनैना को आसान मौत नहीं देना चाहते थे हम, इसलिए उसे जीवित रखा। अब अधिराज की नफरत को सहना सुनैना के लिए मौत से ज्यादा बदतर हो जाएगा।
मान गए माँ आपकी बुद्धि और शक्ति दोनों को, कैसे एक ही झटके में आपने दोनों को शिकार बना लिया।
अब ना सिर्फ सुनैना को मासी की मृत्यु की सजा मिलेगी, बल्कि अधिराज भी सुनैना के इस विश्वासघात से टूटकर बिखर जाएगा।
ये प्रेम होती ही ऐसी चीज है बेटा, प्रेम ही सब कुछ बर्दाश्त कर सकता है, विश्वासघात नहीं। और फिर अधिराज की तो जान बसती थी चंद्रलेखा में। अब सुनैना अपने आप को निर्दोष साबित करने के लिए चाहे कुछ भी कर ले, अधिराज मानेगा नहीं।
अधिराज सुनो ना, मैं तुम्हें सब बताऊंगी।
क्या सुने तुम्हारी बात, क्या सुने? यह मारा था, यही मारा था ना।
अधिराज को ये सब किसने बताया होगा?
हम अपनी माँ को पागलों की तरह ढूंढते रहे और उनका हत्यारा हमारे साथ ही घूम रहा था। क्यों मारा तुमने हमारी माँ को?
अधिराज, मेरा विश्वास करो, मैंने आपकी माँ की हत्या नहीं की। वो तो एक
और कितना झूठ बोलोगी तुम सुनैना?
पर अधिराज इतनी आसानी से मान कैसे गया माँ कि सुनैना ने ही मासी को मारा है?
<laughs> क्योंकि सुनैना के खिलाफ किसी ने गवाही दी है।
कौन?
वो जिसे सुनैना अपना समझती थी, फिर बेचारी भूल गई कि सबसे ज्यादा धोखा तो अपने ही देते हैं। जानते हो स्वराज, उसका वो हमराज वास्तव में हमारा सेवक है।
सैनिकों, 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 बताओ क्या देखा था तुमने
रानी साहब ने महारानी की हत्या की और उनके शव को जला दिया, फिर उनकी राख को तालाब में ले जाकर विसर्जित कर दिया।
और तुमने ये बात हमें क्यों नहीं बताई?
क्योंकि रानी साहब ने मुझे धमकी दी थी कि ये बात अगर बाहर आएगी तो ये मुझे भी जान से मार देंगी। क्षमा कीजिए महाराज, क्षमा कीजिए।
हमें तो अब भी यकीन नहीं हो रहा है कि इसने हमारी बहन को मारा है।
ये सिर्फ आधा सच है, पूरा सच ये है, वो आप जिसे अपनी माँ समझते थे वो एक डाकिनी थी, और ये मंत्रलेखा जिसे आप अपनी मासी समझते हैं वो भी एक डाकिनी है। अधिराज, इसी ने आपको मारने के लिए अजगर भेजा था,
दूसरों को दोषी ठहराकर अपने आप को निर्दोष नहीं साबित किया जा सकता। और अगर हमारी बहन डाकिनी थी तो तुमने ये बात अधिराज को पहले क्यों नहीं बताई?
क्योंकि मुझे ऐसा करने के लिए मना किया गया था। मुझे अधिराज से मिलना है ताकि मैं उन्हें सारा सच बता सकूं।
राजा साहब को आप बाद में बता दीजिएगा।
बोलो सुनैना।
हमें तो लगता है वो लोग ढोंगी होंगे। सुनैना के भोलेपन का लाभ उठाकर डाकिनी की झूठी कहानी कर दी होगी, है ना सुनैना?
राजा साहब, सच तो अब समझ में आया। आप दोनों ने मुझे अधिराज को सच बताने से क्यों मना किया। अधिराज, ये सब इनकी चाल है।
बस अपनी ये मनगढ़ंत कहानियां बनाना बंद कर दो। एक सच को छुपाने के लिए और कितने झूठ बोलोगे तुम सुनैना? पहले तुमने हमारी मां को डाकनी कहा और अब मासी को।
मैं झूठ नहीं बोल रही हूँ अधिराज। मानती हूँ मैंने हत्या की है, पर वो एक डाकिनी थी। मैंने आपकी माँ की हत्या नहीं की है। और ये भी एक डाकिनी है। ये सब मैं साबित कर सकती हूँ अधिराज।
देखना अधिराज, इनका घाव अपने आप भर जाएगा क्योंकि ये एक डाकिनी है।
सैनिकों, बंदी बना लो इसे।
मैं सच कह रही हूँ, मेरी बात पर विश्वास करो, ये एक डाकिनी है।